भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पहला उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर दी गई है। एक सौ पचानवे उम्मीदवारों का पहला लिस्ट भारतीय जनता पार्टी ने जारी कर दिया है, जिसमें गुजरात की 26 लोकसभा बैठकों में से 15 लोकसभा बैठकों पर उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी गई है। इन 15 उम्मीदवारों के नामों की बात की जाए तो 10 उम्मीदवार जिन्हें रिपीट किया गया है, जबकि 5 जितनी लोकसभा की ऐसी बैठकें हैं जहां पे उम्मीदवारों के नाम बदले गए हैं। जिन 10 बैठकों पर उम्मीदवारों का नाम जो है रिपीट किया गया है, उसमें खास करके बात करें तो गांधीनगर की बैठक से देश के गृह मंत्री amit shah एक बार फिर चुनावी मैदान में होंगे। जामनगर से पूनमबेन माडम हो, चाहे सी आर पाटिल का नाम हो, ये तमाम वो नाम है जिनको एक बार फिर से लोकसभा चुनावों में रिपीट किया गया है। देवू सिंह चौहान को भी भारतीय जनता पार्टी ने इस बार फिर से एक बार लोकसभा की टिकट दी है। इसके अलावा जिन पांच बैठकों पर लोकसभा उम्मीदवारों के नाम बदले गए हैं, इसमें अहमदाबाद पश्चिम, पोरबंदर, राजकोट, बनासकांठा और पंचमहल का समावेश होता है। इन पांचों बैठकों में से राजकोट की बात की जाए तो राजकोट में परसोत्तम रूपाला, जो कि राज्यसभा सांसद सांसद थे, उनकी टर्म खत्म हुई है, उनके लोकसभा चुनाव के अंदर मैदान में उतारा जा रहा है। इसी के साथ मनसुख मांडविया, जिनका एक बार फिर से लोकसभा टर्म जो है वो पूरी हो रही है, उन्हें भी पोरबंदर से लोकसभा चुनाव में उतारा जा रहा है। खास करके बात की जाए तो जिन पंद्रह नामों की घोषणा गुजरात के अंदर लोकसभा चुनाव के लिए हुई है, इनमें दो महिला चेहरे शामिल हैं, जिनमें पूनम माडम और रेखाबेन चौधरी के नाम का समावेश हो रहा है। इनके अलावा जो भी 11 अभी उम्मीदवारों के नामों की घोषणा भी करनी है, कहा जा रहा है कि आने वाले कुछ ही दिनों में इन 11 नामों की घोषणा भी हो सकती है। इन 11 नामों में खास करके युवा उम्मीदवारों को स्थान दिया जा सकता है, महिलाओं को स्थान दिया जा सकता है। और जिस प्रकार से इन 15 बैठकों के नामों का ऐलान हुआ है, उम्मीदवारों के नामों का ऐलान हुआ है, स्पष्ट तौर से कहा जा सकता है कि गुजरात के अंदर बीजेपी किसी भी प्रकार का रिस्क लेना नहीं चाहती, किसी भी प्रकार के एक्सपेरिमेंट के मूड में भारतीय जनता पार्टी नहीं है, क्योंकि जातिगत समीकरणों को देखते हुए जिस प्रकार से 2019 में भी भारतीय जनता पार्टी ने टिकट बांटे थे, उसी प्रकार से 10 चेहरों को जब रिपीट किया गया है तो तमाम जातिगत समीकरणों को ध्यान में रखकर ये टिकट जो है दोबारा दी गई है। और जहां पे भी पांच चेहरे बदले भी गए हैं, वहां पे भी जातिगत समीकरणों को ध्यान में रखते हुए ही भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवारों का चयन किया है। यानी कि जो भी 11 आने वाले दिनों में नामों की घोषणा होगी, उसमें भी भारतीय जनता पार्टी इसी प्रकार से जातिगत समीकरणों को ध्यान में रखते हुए चेहरे जो हैं वो उम्मीदवार के तौर तौर पे घोषित कर सकती है। और खास करके गुजरात की अगर अलग अलग प्रकार के समीकरणों की बात की जाए तो 2014-2019 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने क्लीन स्वीप यानी कि 26 में से 26 बैठकों पर विजय हासिल किया था। भारतीय जनता पार्टी इस बार भी दावा कर रही है कि तमाम 26 बैठकों पर एक बार फिर से वो विजय हासिल करेंगे। इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए भारतीय जनता पार्टी की कोशिश एक बार फिर से तमाम 26 बैठकों को जीतने की है। तमाम एग्जिट पोल्स भी यही दावा कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस बार फिर से 26 बैठक गुजरात में जीत सकती है। सबसे ट्रिकी बैठक कही जा सकती है भरूच की, जहां से ऑलरेडी भारतीय जनता पार्टी ने अपने सांसद को यानी कि मनसुख वसावा को उम्मीदवार के तौर पे रिपीट भी किया है। भरूच की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के सामने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने गठबंधन भी किया है। तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि गुजरात के अंदर भारतीय जनता पार्टी तमाम बैठक जीतेगी, एग्जिट पोल ये दावा कर रहे हैं और इसी दावे के चलते जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी तमाम जातिगत समीकरणों को ध्यान में रखते हुए उम्मीदवारों का चयन कर रही है और अब जब 11 उम्मीदवारों के नाम की घोषणा बाकी है तब भी यही उम्मीद की जा रही है कि महिला चेहरों को उसमें प्राधान्यता मिल सकती है और साथ ही में युवा चेहरों को भारतीय जनता पार्टी आने वाले दिनों में प्राधान्यता दे सकती है। अहमदाबाद से कैमरामैन प्रीतेश रावल के साथ अतुल तिवारी, Chunav Aaj Tak.